नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल ClassicKissey में। मिथुन चक्रवर्ती के करियर में साल 1985 सबसे बड़ा टर्निंग पॉइंट रहा। यही वो साल है जब देश ने उन्हें हिंदी सिनेमा का अगला सुपरस्टार माना। सिर्फ डिस्को डांसर करने या मारधाड़ करने वाली छवि से आगे बढ़कर मिथुन ने इस साल प्यार झुकता नहीं, गुलामी और प्यारी बहना जैसी फिल्मों में अपनी अदाकारी का लोहा मनवाया। इसी साल मिथुन की एक और फिल्म रिलीज हुई, aandhi tufan. फिल्म के निर्देशक थे मिथुन को डिस्को डांसर से बड़ा स्टार बनाने वाले बी सुभाष और निर्माता pahlaj nihalani. शशि कपूर, शत्रुघ्न सिन्हा, मिथुन चक्रवर्ती, मीनाक्षी शेषाद्री जैसे कलाकारों की इस फिल्म की करीब करीब पूरी वही कास्ट लेकर निहलानी ने एक और फिल्म शुरू की, Ilzaam. जी हाँ, गोविंदा को बॉक्स ऑफिस स्टार बना देने वाली फिल्म Ilzaam मिथुन चक्रवर्ती को लेकर शुरू हुई थी फिल्म, जिसे मिथुन ने शूटिंग शुरू होने के बाद छोड़ दिया था। जैसे अगर देवानंद और राजकुमार जंजीर न छोड़ते तो शायद हिंदी सिनेमा को उसका एंग्री यंग मैन ना मिलता, वैसे ही डिस्को डांसर मिथुन अगर Ilzaam ना छोड़ते तो शायद हिंदी सिनेमा को उसका पहला स्ट्रीट डांसर ना मिलता। pahlaj nihalani बताते हैं, मिथुन चक्रवर्ती को लेकर जब यह फिल्म हमने शुरू की तो यह एक क्राइम एक्शन फिल्म थी। उस समय शत्रुघ्न सिन्हा का सितारा बुलंदियों पर था और वो तब भी शूटिंग पर काफ़ी देर से पहुंचते थे। मिथुन उस समय सुपरस्टार थे और उनके पास फिल्मों की लाइन लगी हुई थी। एक एक दिन में वो कई फिल्मों की शूटिंग किया करते थे और मेरी फिल्म के सेट पर शत्रुघ्न सिन्हा का इंतजार करने के चक्कर में उनका काफ़ी नुकसान हो रहा था। मिथुन चक्रवर्ती ने जब यह देखा कि शत्रुघ्न सिन्हा अपनी आदत नहीं सुधार रहे हैं और वो कंटिन्यूस सेट पर लेट आ रहे थे, इससे मिथुन चक्रवर्ती काफ़ी नाराज हो गए और मिथुन ने तब pahlaj nihalani से कहा कि मैं आपकी सोलो फिल्म के लिए हमेशा तैयार मिलूंगा, लेकिन यह फिल्म मैं शत्रुघ्न सिन्हा के साथ नहीं कर सकता, और मिथुन ने यह फिल्म छोड़ दी। मिथुन चक्रवर्ती ने फिल्म छोड़ी तो माधुरी दीक्षित का काम संभालने वाले रिक्कू राकेश नाथ घंटे भर बाद एक औसत कद काठी के कम हाइट वाले लड़के को pahlaj nihalani से मिलाने ले आए। पहली नज़र में ही निहलानी ने उसे रिजेक्ट भी कर दिया, लेकिन ये लड़का जानता था कि pahlaj nihalani से मिल पाना कितना मुश्किल है और मिलने का मौका पाकर भी अगर वो काम ना पा सका तो ये उसके करियर के लिए भी और मुश्किलें ला सकता है।
निहलानी बताते हैं, गोविंदा ने मुझे एक वीडियो दिया। मैंने इस वीडियो में गोविंदा का नाच देखा तो मैंने सोच लिया कि मुझे मेरा हीरो मिल गया। pahlaj nihalani ने गोविंदा को फिल्म में स्ट्रीट डांसर के तौर पर पेश किया और फिल्म की कहानी को क्राइम एक्शन फिल्म से डांस एक्शन फिल्म में बदल दिया। और इस तरह शत्रुघ्न सिन्हा की लेट लतीफ़ी से परेशान होकर मिथुन दा ने Ilzaam फिल्म छोड़ दी थी और गोविंदा उस फिल्म से स्टार बन गए। अगर आपको हमारा ये एपिसोड अच्छा लगा तो प्लीज़ ClassicKissey चैनल को शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।